तो कि reden तो हमें आपका ये जहाद में आप पर ये होत कर हांगे हो खुष्कुलार उसको निकालो कि हैं किसे घुद्स हं आजए है ये ये जुत हवाई जहाद है कि यह ये ये राफाइल हवाई जहाद है मैं इसके बारे में आपको थोड़ा बताना चाहता हूँ इससे नरेन में मोधी जी तीस हजार क्रोर रुपे लेकर अनिल अमभानी जी की जिम डाले यूपिया की सरकार थी हाज को ऐसे उठा के रखो शाबाश यूपिया की सरकार थी मनमौन सिंग जी ने वायू सेना से कहा 126 हवाईजास राफाईल हवाईजास चाहिए आप खरी दिये वायू सेना ने फ्रांकी सरकार दस ओड कमपनी से निगोसियेशन किया 8 साल काम किया अंत में 526 रुपे 526 करोर रुपे एक हवाईजास के लिए हिंदुस्तान की सरकार ने सोदा किया यहां पर उरिसा में एचेल की फैक्ट्री है कॉंट्राइक एचेल को मिना था हिंदुस्तान में और इसा में हवाईजास बनता और आज उरिसा गई हुगा हर प्रदेश में जाते हैं रोजगार ढूनने जाते हैं अगर राफाई लवाईजास यहां बनता तो उनको उरिसा में इंजिनियर्स को सिस्टम एंजिनियर्स को सोफ्ट्वेर इंजिनियर्स को एरोनॉटिकल एंजिनियर्स को यह उसका लिता मगर ना मोधी जाते हैं फ्रांस फ्रांस जाते हैं हवाईजास में बचाए बार आपने नोट की होगी तो पांच साल में नरेंद्र मोधी जी ने दुनिया के हर देश में दौना कर दिया अब पता लगा है फ्रांस गए राफाल हवायजास अमरीका गए वहां कोई और घोटाला करके आ गए कुछ और मतलब वहां पर हतियार खरीदा और अस्ट्रेलिया के वहां हत्यार खरीदा इग्लेंड के वहां हत्यार खरीदा और एर फॉर्स नेवी और अनिका पूरा का पूरा पैसा अपने दर्स 15 मित्रों को दे दिया खेर एचेल से कॉंट्राइक्षी ने अनियलंबानी की जे मिड़ा अनियलंबानी ने हवाई जहाज नी बनाया जिंदगी में यह जो बनावा आपका कासस का यह भी अनियलंबानी नी बना सकता है यह कॉंग्रेसियों में बना दिया मगर अनियलंबानी यह जहाज नी बना सकता अब आप और बात सुनिए उधर दिल्ली में अनियलंबानी मेहुल चौक्सी नीरभ मोधी और नरेंद मोधी पहले नारा हुआ करता था अच्छे दिन आएंगे अच्छे दिन चंता कहती दी आएंगे अब नया नारा देखो चौकी दार अभी भीया दिल्ली में सुनाई देना है चौकी दार अच्छा अब चौकी दार चौर है अब और इसा की थोड़ी बात करते हैं और इसा में चिट फंड हुआ चिट फंड का खटाला हुआ उसमें बीजेटी के समनेता भशे हुए हैं सबने प्रश्टेचार किया नवीन पतनाईग जी ने प्रश्टेचार किया अब नया नारा सुनो चौकी दार चौकी दार चोर है नवीन पतनाईग रिमोट कंट्रोल है मतलब है प्रवान मंत्री चौकी दार कहता है नवीन पतनाईग जी आप दाए देखिए नवीन पतनाईग जी दाए देखते हैं मोजी जी कहते हैं बहिया उपर कियो देखे नवीन पतनाईग जी उपर कियो देख इसा की सरकार और इसा में नहीं च्छित नहीं चलाई जा रही है और साज ही सरकार नरेंद्र मोदी जी चला रहे हैं जाए वो गबर सिंग का चो आइडों नोट बंदी हो जाए वो राजसबा तुछने की सर्योज नहीं पड़ती भाई हो डेनो नरेंज मोदी जी बटन दबाते है रिमोट कंट्रोल पे और नवीन पटना एक बिल पास करता है लोकराने बेदान सबा में राजिस सबा में और दिल्ली में एक के बारेंगे एक बारेंज मोदी जूटे वाइवे करेंगे मैं आपसे पूछना चाहता हूं पंद्रालाग रुपे का वाइदा किया आपको मिलें पंद्रालाग रुपे कोई है यहाँ पे कोई है यहाँ पे जिसको पंद्रालाग रुपे मिलें दो करोड युवाओं को रोजगार देने की बात की थी हर साल यहाँ कोई युवा है जिस गान के लिए से दाम मिलता है नहां कर्जा माफी हुई है साड़े तीन लाग करोर रुपए नरेंद्र मोदी जी ने 15 लोगों का कितमाफ किया है मगर औरिश्या के किसान का कर्जा माफ नहीं किया जा सकता कि यहां पर नरेंद्र मोदी जी आये थे कि आपसे चुना में वाइदा किया कि इसपाइज जेन्रल होस्पिटल का वायदा किया तो हां या ना किया ता जी सुपर-स्पेशलिटी बनेगा किया ता एンダवा अचे मब उतोNot एक और बात बताओ ब्रह्मनी नदी के उपर कितने फुल है किसने बनाया कि उसका रिदेशन हुआ उस पर काम हुआ मोदीजी ने वाइदा किया था पहले यह होकी का स्पॉट का सेंटर हुआ करता था होकी का सेंटर हुआ करता था यहां से सेंटर ऑव एक्सलेंस चीन के बुवनेश्व पचा दिया किया नहीं किया तो जानी आते हैं चाहे वो नवीन पटनायक जी हो चाहे वो उनके रिमोट कंट्रोलर चलाने वाले चौकी रहो जहां भी जाते हैं जूट बोलते हैं अम नहीं करते हैं अब मैं आपको तोड़ा सा कंग्रेस पार्टी के बारे में बताना चाहता हूँ रूर्केला में स्टील प्लांट किसने लगाया जब यूपिया जी सरकारती पैसा किसने बेजा किसने बेजा किसानों की मदद करेंगे कर्जा माफ करेंगे रोजगार दिलवाएंगे एक के बाद एक जमीन का सही दाम दिलवाएंगे कि चुना हुआ कि मैंने वहां भाशन दिया देखिए हम उल्टी सीरी बात नहीं करेंगे मगर जैसे ही मद्यपलिश रादिस्तान 36 गड़ में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी आप बसक गिनना एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस और किसनों का कर्जा माफ ह जाएगा पीजेपी के लोगों ने कहा उनके मुक्य मंत्रियों ने कहा पैसा कहां से आएगा कैसे हो सकता है कॉंग्रेस जूट पल रही है बाई और बेहनों मैं आपको बता रहा हूं आप चतिस घर जाओ मध्यप्रदेश जाओ राजस्तान जाओ उधर जागे पूचों क् आपको जवाब मिलेगा कॉंग्रेस पार्टी ने तस दिन नहीं लगा है दो दून के अंदर किसानों का कर्ज़ा माफ कर दिया चतिस घर में यहां पिछली मीटिंग में बगेल जी थे मेरे साथ चतिस घर में किसानों को धान के लिए 2,600 रुपए मिलता है चतिस घर के हर किसान को 2,600 रुपए धान के लिए मिलता है मैं और इसा के किसानों से पूछना चाहता हूं जो आप टीवी देख रहे हो हमने चतिस घर में 2,600 रुपए धान के कर दिये जब आप आपको कितना मिलता है कितना अरे भाईया जोर से बोलो अब सुनिए जो हमने चतिस घर में किया और मैं आपको बता रहा हूं गया दिनी लगेंगे चतिस घर में जो हमने किया मद्यूप्रदेश में जो किया राजिस्तान में जो किया उसको हम 10 दिन के अंदर और रिसा में करके दिखा देंगे आपके पास आपे बात समझे हो मैंने चतिस घर में बात बोली 36 गरीब प्रदेश नहीं है मद्यप्रदेश गरीब प्रदेश नहीं है मगर 36 गर और मद्यप्रदेश की जंता गरीब है क्योंकि आपकी सरकारों ने आपको 15 साल लुगा और यही हां हो रहा है और इसा गरीब प्रदेश नहीं है और इसा के लोग गरीब है क्योंकि आपी सरकार एक के बाद एक एक के बाद एक आपको लूटती है कि यहां पे कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी तीन काम हम शुरू इत्म कर देंगे पहला काम 2600 रुपए किसानों के धान के पैसा मिलेगा दूसरा काम किसान का करजा माफ होगा अगर उनका करजा माफ नहीं करोगे तो हम किसान का करजा माफ करें लो इसको न्याय कहते हैं अगर उनका किसान का कर्जा माफ होगा आगरी बात सुनिए किसानों की चत्रिस घर में टाटा की फैक्टरी थी जमीन अधिकरन बिल में हमने साफ कह दिया था अगर जमीन किसान से आधिवासी से ली जाएगी तो उससे पूछ कर ली जाएगी और उसको मार्केट रेट से चार गना जादा पैसा मिलेगा कॉम्पंसेशन और आज सुनीजीए आज चछत्रिस गढ़ जाने से वापिस जाने पहले 36 गर्ण के चीफ मिनिस्टर ने मुझे कहा कि समीन अधिर करण बिल के में लिखा है कि 4 गुना जादा पैसा 36 गर्ण के किसान को मिलना चाहिए BJP ने 36 गर्ण में बिल रद कर दिया था मैंने एक बार फिर उस बिल को लागू कर दिया है 36 गर्ण किसान को मार्केट रेट से 4 गुना जादा पैसा मिलेगा खतम और तीसरी बात अगर किसी उद्योग पती ने या किसी काम के लिए सरकार्ण किसान से जमीन चीनी और अगर 5 साल के अंदर उस जमीन पर फैक्टरी नहीं बनी कारखाना नहीं बना इंडस्ट्री नहीं लगी तो वह जमीन वापस किसान के हाथ कर दी जाएगी 36 गर्ण में टाटा ने टाटा को जमीन दी गई सालों के लिए टाटा कंपणी ने लहाँ पर कार खाना नहीं लगाया लगा दिया होता तो रोजगार मिलता सबका फाइदा होता मगर किसी ना किसी कारण उन्हें फैक्ट्री नहीं लगाई तो 36 गर्ण की कॉंग्रस की सरकार ने टाटा कंपणी से जमीन लेकर वापस किसानों को दे दी और यही काम 36 गर्ण होगा जमीन अधिकरण बिल ट्राइबल बिल इस प्रदेश में हम लागू करेंगे अगर आपसे जमीन चलेगा आधिवास की किसानों कि यह आपकी जमीन है अगर आप जमीन ली जाएगी तो आपसे पूछ के ली जाएगी अगर आप हाँ कहोगे तो मार्केट ट्रेट से चार गुना पैसा आपके बैंक अकाउंट बजाएगा और पांच साल के अंदर उस जमीन पे कुछ नहीं किया गया तो वह जमीन आपको वापिस मिल जाएगी जल, जमीन और जंगल यह आदिवासियों का धन है यह आपका है यह नवीन पटनायक जी का नरेंग्य मोदी जी का नहीं है यह आपका हक है यह आपका धन है